हेलो दोस्तों, welcome back to my channel garden and nature lover. मैं आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, बस थोड़ा सा ज़ुकाम है तो वॉइस इसलिए ऐसा है। सो, आज हम बात करेंगे कि ऑर्किड का जो प्लांट है वो सही तरीका क्या होता है, उसका प्रोपगेशन करने के लिए उसको लगाने का सही तरीका क्या होता है। देखिए, वैसे तो जो ये ऑर्किड का प्लांट है ये पैरासाइट्स होते हैं। पैरासाइट दैट मीन्स कि ये परजीवी होते हैं, दूसरे पे आश्रय लेके जीने वाला प्लांट होता है। जैसे आप देखे भी होंगे दूसरे वीडियोस वगैरह में, या फिर आप कभी जब पहाड़ी एरिया में गए होंगे सिक्किम तरफ या जो भी, तो उसमें देखे होंगे कि जो ऑर्किड का प्लांट है वो दूसरे प्लांट पे चिपक के रहते हैं और उसी से फूड मटेरियल लेके ग्रो होते हैं। इसको सॉइल की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, ये विदाउट सॉइल जी लेता है। बस इसको सही तरीका अगर आप अपने घर में लगा रहे हैं तो सही तरीका होना चाहिए। सो देखिए, यहाँ पे आप कोकोपीट में पूरा लगाया गया है। आप देख सकते हैं जो नारियल का पूरा जो शेल होता है, नारियल निकालने के बाद जो उसका शेल होता है, या फिर जब आप नारियल पानी पीते हैं जो शेल होता है, मोस्टली यहाँ पे नारियल पानी का शेल ही लिया गया है, ना कि जो नारियल का होता है। जब आप डाब होता है उसी को लिया गया है। और इसमें देखिए आप यहाँ इस तरह भी जो नारियल का छिलका होता है, जो मेन हम मंदिर वंदिर में चढ़ाते हैं, उसका जो बचता है मटेरियल, वही चीज़ है। आप देखिए इसमें थोड़ा थोड़ा कोकोपीट दे के इसको लगाया गया है। तो हम भी इस तरीके से अपने घर में लगा सकते हैं। बहुत टाइम ऐसा होता है कि हम Nursery से कोको कोकोनट के शेल के अंदर ही ख़रीद के लाते हैं, फिर देन जब उसको रिपोर्ट करने का टाइम होता है तो हम उसमें सॉइल मिक्स कर देते हैं या फिर वर्मी कंपोस्ट वगैरह मिक्स कर देते हैं, कोयला मिक्स कर देते हैं। बट जो इसका रियल जो साइंटिफिकली तरीका होता है लगाने का, ये है राइट तरीका। देखिए आप, ये रिसर्च चल रहा है, ये आपका हॉर्टिकल्चर Nursery है, गवर्नमेंट का हॉर्टिकल्चर Nursery. और देखिए इसमें कितने ज़्यादा फ्लावरिंग है। सो इस तरीके से आप भी घर में इसको लगा सकते हैं। जो मार्केट में कोकोनट शेल मिलता है, जो हरा वाला नारियल मिलता है, आप उसको ला के घर में ही, लेकिन आप जब भी लगाए उसको थोड़ा सा पानी में कम से कम पंद्रह बीस दिन उसको डिप करके रखिएगा, जो अच्छे से वो सड़ जाए, थोड़ा सा नरम हो जाए, फिर उसमें थोड़ा सा कोकोपीट डाल के, या फिर आप इस तरीके से देख ही सकते हैं बहुत सारे शेल के टुकड़े को काट काट के उसको अच्छे से नोट करके टाइट करके बांध करके फिर उसमें वर्मी कंपोस्ट सॉरी कोकोपीट डाल के फिर उसको ग्रो किया गया है। अब भी इस तरीके से। बट क्या है ना, ये आपका research center है ऑर्किड का, और यहाँ पे ना दोस्तों आपको फ्लावर भी ना मिल रहा है। आप ऑर्किड का फ्लावर लेना चाहते हैं तो देखिए ये ना फ्लावर ख़रीदने कोई आया है, तो जितने भी फ्लावर है आज खिली हुई है तो उनको ये कट करके बेच दे रहे हैं। अगर आपको फ्लावर लेना है तो भी आप यहाँ से फ्लावर ले सकते हैं, बीस रुपये करके आपको एक स्टिक पड़ेगा।
जो मार्केट में बहुत महंगा मिलता है। ऑर्किड का फ्लावर आपको पता ही है जो बहुत महंगा मिलता है। ये देखिए यहाँ पे छोटे छोटे ऑर्किड के लगे हुए हैं और यहाँ पे आपका फ्लावर भी आ चुकी है, छोटे प्लांट में भी फ्लावर आ चुकी है। हालांकि ये अभी बेच नहीं रहे इसको, कुछ टाइम बाद हो सकता है इसको बेचेंगे। कुछ कुछ रखा हुआ है, ये एक्चुअली मैं रिसर्च के लिए आया है और प्लस इनको ये ग्रो करके इसके फ्लावर को भी बेच रहे हैं तो इनका अर्न भी हो जा रहा है। देखिए ये अलग टाइप का है और ये अलग टाइप का है। यहाँ पे बहुत सारी स्पीशीज़ है, कम से कम तीन चार स्पीशीज़ आपको ऑर्किड की मिल जाएगी। अगर आप फ्लावर लेना चाहते हैं तो भी आके यहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। फ्लावर भी आपको बीस रुपए करके मिल जा रहा है।
सो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।